हाई sentence हमें study कर रहे है preposition preposition का मतलब होता है संबंद् वाचक जो preposition उते हैं वो संबंद वाचक सब्द होते हैं preposition नाउन को पहले आता है और उनका दूसरी चीज़ों से क्या संबंद्ध यह बताता है तो accepts आज का topic है awful और इसका यूज का के की संबंद या अधिकार बताने के सेंस में किया जाता है हम लेते हैं कुछ इंपोर्टेंट एक्जाम्पल और एक्जाम्पल के थुरू समझते हैं जैसे दसरत आयुद्या के राजा थें दसरत वाज द किंग आफ आयुद्या या एक किताब मोहन की है दिस इस दबुक आफ मोहन वाई अमीर व्यक्ति का लड़का है उसकी बाइक कर रहे हैं लाल है दा कलर ओफ इस बाइक इस रेड बना ओना जो कोई चीज किसी चीज से बनी हुई होती है उस सेंस में भी हम आफ का यूज करते हैं जैसे यह मेज लकडी से बनी हुई है इस टेवल इस मेड आफ वूड वाई कुरसी प्लास्टिक की है यह देट चैर इस मेड आफ प्लास्टिक रोड इटों से बना है रोड इटों से बना है दा रोड इस मेड आफ ब्रिक्स इसका नेक्स यूज है कॉज आफ cause of अर्थात कारड बताने के लिए वाय बुखार से मरा he died of fever बे कॉलरा के कारड मरे they died of कॉलरा इसका next use है मापतल या मात्रा बताने के सेंस में मुझे एक गिलास पानी दो give me a glass of water मुझे एक किलो चावल चाहिए I want a kilo of rice इसका next use date तिथी के सेंस में किया आता है जब हमें तिथी या date तारीक बतानी हो तब जैसे it was the 5th of April अप्रेल की 5 तारीक मैं तीन जनवरी को आया था I came on the 3rd of January इसका next use के बारे में about के सेंस में भी किया जाता है जैसे क्या तुम मोहन के बारे में जानते हों दू यू नो आफ मोहन मैं उसके बारे में कुछ नहीं जानता हूं I do not know anything of his इसका next use अल्स मात्रा या हिस्सा के सेंस में भी किया जाता है जैसे Mr. K. Chandr Institute के head है Mr. K. Chandr is the head of the institute तुमने मेरी किताब के दो page फार दिये You tore two pages of my book इस वीडियो के मात्यम से मैंने आपको off के बारे में समझाया है मैं आसा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको अच्छे समझ में आ गया होगा और वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप मुझे कमेंट जरूर करें सेर और लाइक करना मत भूलिएगा तो फैंट्स इस तरीके के इंट्रेस्ट वीडियो में और लाता रहूंगा तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए